एक डेढ़ टन का AC 225 स्क्वायर फीट के रूम को कितनी देर में चिल्ड कर देगा, आज की वीडियो में ये टेस्ट करने वाले हैं। मेरे पास जो है LG का 1.5 टन का इन्वर्टर AC है और मेरा जो रूम है एक्चुअली वो काफ़ी बड़ा है और ऊपर से ये टॉप फ्लोर है, यानी कि सनलाइट डायरेक्टली इसके ऊपर पड़ती है। और अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो उस समय जो है दोपहर के दो बज चुके हैं और बाहर जो है काफ़ी ज़्यादा धूप है। बाहर के अगर मैं टेम्परेचर की बात करूं तो तकरीबन 38 से लेके 40 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है। और अगर मैं रूम की बात करूं तो रूम का टेम्परेचर अभी हम AC चला के देखने वाले हैं। सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं कि AC के अंदर जो रूम टेम्परेचर की सेटिंग्स है वहाँ पे 25 डिग्री जो है सेट करने वाले हैं। देखते हैं वो कितने टाइम में होता है। तो चलिए AC एक बार स्टार्ट कर लेते हैं और फिर देखते हैं। रूम का अगर अभी आपको टेम्परेचर दिखाऊं तो यहाँ पे 34 डिग्री सेल्सियस का देखिए टेम्परेचर यहाँ पे दिखा रहा है। और मैंने जो है AC एक्चुअली जो सेट किया है वो हम कर देते हैं 25 के ऊपर। 25 के ऊपर अभी हमने सेट कर दिया है, यानी कि 35 से लेके 25 देखते हैं कितनी देर में हो पाता है। अभी देखिए टाइम जो है दो बज के चार मिनट हो गए हैं दोपहर के, और अब हम देखते हैं कि कितने टाइम में जो है कितना ठंडा कर पाता है। अभी आप देख सकते हैं एग्जैक्ट हाफ आवर हो गया, लाइक 2:34 हो गए हैं। और अभी अगर मैं आपको रूम का टेम्परेचर यहाँ दिखाऊं तो ये देखिए 32 हो गया, यानी 35 हमारे रूम का टेम्परेचर था। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हाफ आवर के अंदर 3 डिग्री का एक्चुअली डिफरेंस आया और इसका सबसे मेन रीज़न यही है कि यार रूम है ना काफ़ी बड़ा है। शहरों के अंदर देखा होंगे आपने जो रूम होते हैं वो तकरीबन 10 बाई 10 या 10 बाई 12 के होते हैं, लेकिन यहाँ पे मेरा रूम जो है वो 15 बाई 15 का है, तो इस वजह से ये जो है काफ़ी ज़्यादा टाइम लेने वाला है। कि अभी जो है तकरीबन आधा घंटा हो गया है, यानी कि टोटल एक घंटा हो गया है और देखते हैं कितना डाउन हुआ है। हमारा जो रूम का टेम्परेचर था एक्चुअली उस समय था 35 और अभी देखते हैं कितना हुआ है। अभी आप देख सकते हैं कि 31, यानी कि सिर्फ 4 डिग्री एक घंटे के अंदर एक्चुअली कम हुआ है। रूम के साइज़ बड़े होने का सबसे जो मेन प्रॉब्लम है एक्चुअली यही रहती है कि वो ज़्यादा टाइम लेगा किसी सर्टेन जो है टेम्परेचर पे पहुंचाने के लिए। इस वजह से अगर आपका रूम बड़ा है, फॉर एग्जांपल जैसे मेरे रूम के लिए एटलीस्ट 2 टन का AC चाहिए था, लेकिन हमने जो है क्या किया कि चलो मंगवा लेते हैं और साथ में बिजली की भी बचत होगी इस वजह से। लेकिन अब नॉर्मल अगर आपके पास 10 बाई 10 या 10 बाई 12 का अगर रूम है तो वो आधे घंटे में ही आपको 5 डिग्री टेम्परेचर एक्चुअली जो है ड्रॉप देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे एक घंटे में सिर्फ 4 डिग्री का ड्रॉप देखने को मिला है, यानी कि अगर मुझे 10 डिग्री करना है तो उसके लिए तकरीबन जो है 2.5 से 3 घंटे चलेगा, तब जाके मैं वो टेम्परेचर जो है अटेन कर पाऊँगा।
अभी जो टाइम है आप देख सकते हैं कि चार बज के तीन मिनट हो गए हैं और अब देखते हैं कितना टेम्परेचर हुआ है। अभी रूम का टेम्परेचर देखिए दिखा रहा है थर्टी। फर्स्ट जो हाफ आवर था उसके अंदर तो आपने देखा कि तीन डिग्री हो गया, लेकिन जैसे जैसे हम देखिए टाइम आगे बढ़ता जा रहा है ये उतनी ही स्लो तरीके से काम कर पा रहा है। इतना ज़्यादा टाइम हो गया, हमने दो बजे स्टार्ट किया था, चार यानी तकरीबन दो घंटे हो गए और उसमें सिर्फ पाँच डिग्री का ही हमें ड्रॉप देखने को मिला है। अब मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं अपना जो AC है उसको एच सी मोड पे करने वाला हूँ। H C mode actually L G बोलता है कि ये हिमालयन कूल मोड होता है। इसमें ये एक्चुअली तब इस्तेमाल किया जाता है जब आप फर्स्ट टाइम के अंदर फॉर एग्जांपल आप आ रहे हैं, रूम के अंदर आपने AC चालू ही किया है, उस समय इसको यूज़ करना होता है क्योंकि ये बहुत तेज़ हवा फेंकता है जिससे आपका रूम का जो टेम्परेचर है वो जल्दी कम हो जाता है। तो अब मैं ये स्टार्ट करने वाला हूँ, हो सकता है इसकी वजह से रूम का टेम्परेचर और जल्दी कूल डाउन हो जाए।
एक्चुअली अभी जो है मेरे घर की लाइट एक्चुअली चली गई है, तो इसकी वजह से मुझे ये जो experiment है वो बीच में रोकना पड़ा है। लेकिन अभी मैं आपको स्टेटस एक्चुअली दिखा देता हूँ क्या है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एच सी के ऊपर एक्चुअली रखा हुआ था यहाँ पे, और उसके बाद ये जो है तकरीबन एक डिग्री ही कम कर पाया है। अब मैं आपको रूम टेम्परेचर दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए 29 आ रहा है, एक्चुअली 29 का टेम्परेचर अभी है। लेकिन आप यहाँ पे एक चीज़ देख पा रहे होंगे, हमने जब 2 पीएम पे ट्राई किया था उस टाइम पे जो है बाहर का टेम्परेचर यहाँ पे दिखा रहा था 38 समथिंग। जैसे जैसे देखिए शाम होती जा रही थी उस समय टेम्परेचर भी एक्चुअली बाहर का बढ़ रहा था, तो उसकी वजह से भी AC जो है सही से परफॉर्म नहीं कर पाया। आप देख सकते हैं अभी 40, 41 दिखा रहा है और उसके बाद शाम के टाइम पे फिर ये डिक्रीज हो रहा है। तो एक दूसरा फैक्टर जो है टेम्परेचर का इंक्रीज होना भी है कि जिसकी वजह से उतना कूल डाउन नहीं कर पाया। लेकिन आप आइडिया ले सकते हैं कि 10 डिग्री भी अगर मुझे कम करना है रूम का टेम्परेचर, तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि तकरीबन 4 घंटे के अंदर ये मुझे 25 डिग्री के ऊपर एक्चुअली मेंटेन करके दे पाएगा। तो आप सोच सकते हैं कि अगर मुझे 18 डिग्री इसको करना हो तो ये कभी करके दे पाएगा, तो उसके लिए हो सकता है 6 से 7 घंटे लग सकते हैं। तो आज की वीडियो में AC के रिगार्डिंग इतना ही। अगर आपके कोई और डाउट है तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।